Hello welcome back friends, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस YouTube channel Umesh Guru short में। आज के इस video के जरिए मैं आपको बताऊंगा कि मैं जो है अपने वीडियो के लिए कैसे साउंड को edit करता हूं। देखिए मैं एडिटिंग के लिए यहाँ पे देखे तो मैं शॉर्टकट का भी यूज करता हूँ और मैं फिल्मोरा सॉफ्टवेयर का भी यूज करता हूँ। यहाँ पे देखे ये शॉर्टकट है। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको सबसे पहले आप अपना वीडियो को edit करेंगे। जैसे देखे मैंने अपने वीडियो को कट कुट जो भी लगाना था edit मैंने कर लिया है। और सबसे पहले क्या करना है कि आपको सेव कर लेना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे देखेंगे तो सेव भी करके रख लिया है। ऊपर में सबसे ऊपर में आपको दिख जाएगा। देखिए यहाँ पे ऊपर में सबसे ऊपर दिख जाएगा कि मैंने सेव भी कर लिया है। और सेकंड में क्या करना है कि सबसे पहले आप अपने ऑडियो को यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको WAV यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे जब आप ढूंढेंगे इस प्रीसेट्स में तो WAV दिख जाएगा। यहाँ पे एक्सपोर्ट फाइल बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको जो भी फोल्डर को सिलेक्ट करना हो सिलेक्ट कर ले, रीनेम करना हो रीनेम कर दे। यहाँ पे देखिए मैंने इंडिया गोट लिखा है तो यहाँ पे सेव बटन पे हम क्लिक करेंगे और फिर से एक बार सेव बटन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखेंगे कोने में कि ये टास्क स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले अब इस वीडियो का ऑडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको टास्क दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए जॉब्स में जब आप विजिट करेंगे तो यहाँ पे दिख जाएगा शॉर्टकट सॉफ्टवेयर में। तो देखिए यहाँ पे जब मेरा ऑडियो edit हो जाता है उसके बाद हम सीखेंगे कि आप इसी ऑडियो को edit करके अपने इस शॉर्टकट में कैसे प्रोफेशनल तरीके से यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं और एक्सपोर्ट कर सकते हैं, अपने वीडियो को कैसे एडवांस लेवल से edit कर सकते हैं। आप एडवांस लेवल से अपने वीडियो को edit करते हैं, वॉइस को edit करते हैं तो ही लोगों को लगता है कि हाँ ये आप प्रोफेशनल तरीके से इस फील्ड में हैं और आपके वीडियोस पर बिलीव करते हैं लोग और आपके वीडियोस ज़्यादातर देखे जाते हैं। तो साउंड edit करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए मेरा एक्सपोर्ट हो गया है। अब ये फाइल हमारा सेव है तो इसे हम क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद क्या करना है कि देखिए मैं दो सॉफ्टवेयर का यूज करता हूँ। पहले मैं यहाँ पे दिखा दूँ, यहाँ पे मैं audacity का भी यूज करता हूँ और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एडोब ऑडिशन का भी मैं साउंड edit के लिए यूज करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ये जो है audacity ये फ्री सॉफ्टवेयर है, तो मैं फ्री सॉफ्टवेयर में ही आपको पहले बताऊँगा। अगर आप हमें comment करके पूछेंगे तो मैं आपको पेड सॉफ्टवेयर में भी कैसे साउंड को edit करना है मैं आपको पेड सॉफ्टवेयर में भी बताऊंगा। यहाँ पे देखें फाइल बटन पर क्लिक करना है, ओपन बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद जहाँ पे भी आपने अपने ऑडियो को रखा हुआ है वहाँ से इसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए अब ये हमारा ओपन हो गया है। अब यहाँ पे देखिए ये ऑडियो आ गया है। अब Ctrl+1 को जब प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक जूम हो जाएगा। देखिए ये जूम हो गया है। अब किसी भी एक पार्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है, जो भी पार्ट आपको लगे कि यहाँ पे नॉइज है। जैसे कि मान लीजिए कि इस पार्ट को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे ये सेलेक्ट हो गया है। सबसे पहले इसका नॉइज को रिडक्शन करना होता है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको नॉइज रिडक्शन दिख जाएगा तो इस पर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद इसमें दो स्टेप करना होता है। पहले स्टेप में आप नॉइज प्रोफाइल करेंगे और दूसरे स्टेप में पूरे टाइमलाइन में जितना भी जहाँ भी नॉइज होंगे वहाँ सभी का जो है, ये देखिए अभी मैंने जो नॉइज प्रोफाइल पे क्लिक किया तो यहाँ तक का ये जो है ले लिया है। अब यहाँ पे पूरे को सेलेक्ट करेंगे और इसी इफेक्ट में जाएंगे और रिपीट नॉइज रिडक्शन कर देंगे। तो देखिए अब जो ये रिडक्शन करेगा पूरे जितने भी ऑडियो है यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे ऑडियो में ये जो है फिल्टर अप्लाई हो गया है। अब सभी पूरे ऑडियो का जहाँ जहाँ भी नॉइज होगा सभी का जो है ऑटोमेटिक ये उसे हटा देगा और ऑडियो को अच्छी तरह से सिर्फ आवाज़ रहेगा इसमें, और बैकग्राउंड में जो भी पंखा चल रहा है या फिर आवाज़ आ रहा है, यहाँ पे गाड़ी सब का आवाज़ आता है अगर आपके घर रोड के साइड में है तो ज़्यादातर देखने को मिलता है कि बच्चे सब की आवाज़ रिकॉर्ड हो जाते हैं, तो उसे आप यहाँ पे मैनुअली जो है कट कर सकते हो। देखिए अब ये कट हो गया है। उसके बाद इफेक्ट में जाना है। अब दूसरा फिल्टर क्या करना है कि दूसरा फिल्टर में आपको डायरेक्ट यहाँ पे ग्राफिक EQ दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए ग्राफिक EQ में विजिट कर लेना है। जैसे ही विजिट करेंगे यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का आपको ग्राफिक इक्वलाइजर यहाँ पे दिख जाएगा। मैनेज बटन में जाएंगे, यहाँ पे फैक्ट्री प्रीसेट्स में आपको कुछ पहले से ही दिए रहते हैं। यहाँ पे देखिए बेस बूस्ट रहेगा, बेस कट RIAA रहेगा, ट्रेबल बूस्ट रहेगा, ट्रेबल कट रहेगा। तो इसी में से आपको प्ले कर करके सुनना है। देखिए मैं एक बार बेस बूस्ट करता हूँ तो यहाँ पे देखिए बेस बूस्ट में ये कुछ इस तरीके का हो जाता है और यहाँ पे बेस को बूस्ट कर दिया गया है। बेस कट करेंगे तो बेस हमारा जो साउंड का बेस होगा वो ख़त्म हो जाएगा पूरी तरीके से। तो यहाँ पे आपको बेस बूस्ट कर देना है और डायरेक्ट यहाँ पे ओके बटन पे आप क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने ग्राफिक इक्वलाइजर को यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करके यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। जैसे ये अप्लाई होगा यहाँ पे देखिए कि कुछ इस तरीके का यहाँ पे ये बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ पे बढ़ गया। अब कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट फाइल में जाना है, एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करना है, एक्सपोर्ट टू एज MP3 button पे क्लिक करना है और जहाँ पे भी रखना चाहते हैं वहाँ पे आपको जैसे कि ये डाउनलोड में है, इंडियाज़ गोट लिखा हुआ है, यहाँ पे हम सेव बटन पे क्लिक करेंगे और फिर से एक बार ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पे देखिए ऑडियो एडिट हो गया है। अब सीधे इस ऑडियो को अब क्या करना है कि मैं फिल्मोरा से अगर आप एडिट किए हैं तो फिल्मोरा के बैकग्राउंड में इस ऑडियो को लगा देंगे और पुराने वाले ऑडियो को या तो आप म्यूट कर सकते हैं या फिर उसे डिटैच करके डिलीट कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप एडोब ऑडिशन में ऑडियो एडिट सीखना चाहते हैं तो उसे भी हमें comment करके पूछ सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक पावरफुल educational video के साथ, तब तक के लिए बाय।